On Board Exam Warriors. So friends, हाजिर हूँ मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर जो है रेलवे परीक्षा, that is RRB NTPC 2022। Okay so friends, जानेंगे इस वीडियो में ntpc psycho का रिजल्ट कब तक आएगा, ntpc TYPING RESULT कब तक आएगा और विद्यार्थियों की उम्मीदों पर किसने प्रहार किया। तो देखिए और इसमें ये भी जानेंगे कि rdso ने छात्रों की उम्मीदों पर किस प्रकार पानी फेर दिया है। So friends, this is my channel Board Exam Warriors. To like, share and subscribe my channel for such informative videos. चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हुए आपको प्रूफ की तरफ लेकर चलती हूँ कि मैं ये इतनी बड़ी सारी जो बातें आपसे कह रही हूँ वो किस प्रूफ के बेसिस पर कह रही हूँ। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं। देखिए, ये किसी विद्यार्थी ने आरटीआई डाली हुई थी rdso पर, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, देखिए rdso research design and standard organisation, ठीक है। ये आरटीआई नंबर है, आप चेक कर लीजिएगा। तो इन्होंने ये रिक्वेस्ट डाली हुई थी और नीचे क्या लिखा था देखिए ध्यान से, डिस्क्रिप्शन ऑफ इंफॉर्मेशन सॉर्ट। तो ये लिखा हुआ है rdso has released the RRB NTPC CEN number CBA2 psycho test was conducted on 30 July 2022 for station master and traffic assistant in level 6 of uh, 1 2019. Okay, uh, whose result suitable status जो वो जानना चाह रहे थे, जिससे उन्होंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है, whose result has not come yet, please tell me when will the result of CBT be given. तो जिस भी स्टूडेंट ने ये आरटीआई डाला था उन्होंने डायरेक्टली rdso से यही पूछा था कि साइको का टेस्ट जो है वो 30 जुलाई 2022 को हो चुका है, तो सर प्लीज़ ये बताइए कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा। ओके, तो देखते हैं इसके रिस्पॉन्स में rdso ने क्या रिप्लाई भेजा था। देखिए, फाइनल डिसीजन ऑफ rdso। देखिए ये जो ग्रीन लाइन आपको दिख रही है, तो देखते हैं क्या दिया हुआ है। देखिए, as per CIC ruling in case number CIC slash eighty slash A two thousand six slash triple zero four five dated on twenty first of April two thousand six in the matter of doctor D V Rao versus Yashwant Singh. तो ये इन्होंने पूरा अपना एक पहले जो रिव्यू आ चुका है इस बेसिस पर उसको पूरा दिखाया है पहले कि किसके बेसिस पर इन्होंने ये रिप्लाई दिया है। Sign it was ruled the, क्या बताया है, देखिए ध्यान से, it is not open to an appellant to ask in the guise of seeking information questions to the public authority about the nature and quality of their actions. The RTI Act does not cast on the public authority any obligation to answer queries as the case. जो इन्होंने ऊपर अभी दिखाया था, यशवंत सिन्हा वाला जो केस इन्होंने दिखाया है, in which a petition attempts to elicit answers to his questions with prefixes such as why, what, when and whether. तो देखिए इतना सारा इंग्लिश का पार्ट तो मैंने पढ़ ही दिया, लेकिन हमें ऑन द होल ये देखना है कि rdso ने बोला क्या। तो देखिए फ्रेंड्स, rdso ने साफ साफ मना कर दिया है कि आरटीआई एक्ट में इसकी, आरटीआई जो एक्ट है उसके बेसिस पर ये लोग इस चीज़ के लिए बाध्य नहीं है कि आप ये क्वेश्चन पूछ सके कि रिजल्ट कब आने वाला है। तो ये इस चीज़ को बताने के लिए बिल्कुल भी बाध्य नहीं है। सो फ्रेंड, एज ऐसे ही अगर किसी स्टूडेंट ने आरटीआई डाला होगा TYPING के लिए, आई होप कि डाला होगा शायद स्टूडेंट्स ने, आई गेस, जितना भी मैं गेस कर पा रही हूँ क्योंकि उसको भी टाइम हो गया है, तो वो भी सेम रिस्पॉन्स मिलेगा rdso का। ओके, तो फ्रेंड्स देखिए रिजल्ट कब आएगा, कैसे आएगा, अभी तक कोई भी ऑफिशियल रिजल्ट के बारे में नोटिस नहीं जारी किया गया है। इसीलिए आप यूट्यूब पर जो भी भ्रांतियां चल रही हैं या अफवाहें चल रही हैं कि रिजल्ट इस दिन आने वाला है, उस दिन आने वाला है, सो फ्रेंड्स अभी तक आरआरबी की तरफ से ऐसा कोई भी नोटिस नहीं है। जैसे ही वो नोटिस आता है मैं आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराऊंगी। So thank you for watching Board Exam Warriors. Do like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. Thank you so much.